हम भक्त पहलाद कि तुमको भगतों कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं सिरी हरी विश्नुजी के जो भक्त कहाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम भक्त पहलाद कि तुमको भगतों कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं सिरी हरी विश्णों जी के जो भक्त कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं भगतों पे भी पता आई, तुमने ही लाज बचाई भगतों पे भी पता आई, तुमने ही लाज बचाई महर्स कश्यप की पतनी को जन्मी दो संता हिर्णा कश्यप और हिर्णाच रख दिये उनके ना महाबली और प्राकर्मी थे दोनों ही भाई करके युथ्थे देवताओं से विजय स्वर्ग पेपाई फिर्णाच ने एक दिन था पृत्वी को उठा लिया जासा गर की गहराई में उसको छिपा दिया तब विश्णू ने ले लिया वराह रूप आवतार अपने दातों बीच दबा कर लाए पृत भी बाहा फिर उस पापी को भी तो एम लोक पठाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सिरी हरी विश्णू जी के जो भक्त कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं भगतों पे बिपदा आई, तुम्रे ही लाज बचाई भाई के वद से हिर्णा कश्चप दुखी हुए, बदला लेने को ब्रह्मा का तप वो करने लगे देखा देवोंने जब हिर्णा कश्चप तप मेली, कर्या क्रमने दैत्यों पे फिर स्वर्ग लिया था छी देव राज ने फिर तो भगतों ऐसा काम किया, हिर्णा कश्चप की पत्नी को बन्दी बना लिया हिर्णा कश्चप की पत्नी उस समय गर्भ से थी, नारद मुनिस इंद्र देव की हो गई भेट तभी इंद्र देव से नारद जी उसको छुडवाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं सिरी हरी विष्णों जी के जो भगत कहाते हैं, हम कथा सुनाते हैं भगतों पे विपता आई, तुमने ही लाज बचाई नारद जी फिर उनको अपने आश्रम ले आएं, तुमने ही लाज बचाई पिरिणा कश्चप की पत्नी को बेटी लिया बनाए, बड़े ही सुन्दर पालक का फिर वहाँ पे जन्म हुआ नारद जी ने उसको तो प्रहलाद है नाम दिया नारद जी के वचनों का प्रहलाद पे हुआ असर, सीहरी विष्णों की भगती प्रहलाद रहे हैं कर करके तप जो हिडा कश्यप लोट के फिर आए, अपनी प्रजा पे उसने फिर बड़े जुल्म ढाए हुए अहम्मे चूर खुद भगवान बताते हैं, पावन कथा सुनाते हैं सिरी हरी विष्णों जी के जो भक्त कहाते हैं, हम कथा सुनाते हैं भगतों पे विपदा आई, तुमने ही लाज बचाई भगतों पे विपदा आई, तुमने ही लाज बचाई ले प्रहलाद को उनकी माता भी है लोटाई उनको पाकर हिर्णा कश्चप ने भी खुसी मनाई विष्णों भक्त प्रहलाद है जब उनको बोध हुआ हिर्णा कश्चप को प्रहलाद पे बड़ा ही क्रोध हुआ बोले पुत्रे से ना तुम लो सत्रू का आना भक्त प्रहलाद तु लेकिन जबत रहे हरिना समझाने पर भी प्रहलाद ने बात नहीं मानी उसका वध करने की फिर हिर्णा कश्य अपने ठाने अपने ही सुत के वद की युक्ति बनाते हैं पांबन कथा सुनाते हैं सिरहरी विष्णू जी के जो भक्त कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं भगतों पे विपदा आई, तुम्रे ही लाज बचाई अपने सैनिकों को दे दिया मारन का दे, तौन मार सकता उसको जिसके रख छक हो नरे हो गे भी फल सैनिकों के सब भाले और तलवार, लेकिन भक्त पहला दे को वो नहीं सके है मार अनेक विसेले सरपों से भी उनको डसवाया, भक्त पहला दे का लेकिन बाल नबाका वो कर पाया मिला के तीखाव इस भोजन में उन्हें खिलाया था, उचे परवत की चोटी से नीच गिराया था लाख यतन के बाद उसे वो मार न पाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं सिरी हरी विष्णों जी के जो भक्त कहाते हैं, हम कथा सुनाते हैं भगतो पे विपता आई, तुमने ही लाज बचाई भगतो पे विपता आई, तुमने ही लाज बचाई फिर हिरना कश्यप को आई, पहन हो लिकाया मार दो तुम पहलाद को उससे करने लगे फर्या क्योंकि हो लिकाने पाई थी ऐसी एक चादर जला नहीं सकती कोई अगनी भयंकर बोले चादर ओड पहलाद को गोद में आप बिठाना करके लकड़िया एक अत्रित हमको है आग लगाना तुम बच जाओगी अगनी में ये जल जाएगा नामों निसान धरास इश्वर का मिट जाएगा भाई बहन फिर दोनों ही सहमत हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सिरी हरी विष्णू जी के जो भक्त कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं भगतों पे बिपदा आएं तुमने ही लाज बचाएं भगतों पे बिपदा आएं तुमने ही लाज बचाएं जैसा कहां हिरिणा कश्यप ने वैसा काम कियां ओड के चादर भक्त प्रहलाद को गोद में बिठा लियां जलने लगी थी अकनी भगतों जिस समधू धू कर सिरीहरी ने ओडा दी प्रहलाद को चादर बच गय है प्रहलाद होली का जल कर खाक हुई जिस पे करती गर्ब बड़ा उस तन की राख हुई सुनकर हिरडा कस्यप फिर तो बड़े क्रोध में आए भगत प्रहलाद को बंदी बना तरबार में लिया पुलाए मारक लात जोर से वो खंब गिराते हैं पावन कथा सुनाते हैं सिरीहरी विसनोजी के जो भगत कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं भगतो पे विपदा आई तुमने ही लाज बचाई भगतो पे विपदा आई तुमने ही लाज बचाई भारी गर्जना हुई खंब से आए हर जोपा हैं भगत प्रहलाद की रच्छा को ले लिया नर सिंग आउता आधा नर और आधे सिंग कहर ने रूप बनाया रख जंगा पे दुष्ट को फिर तो है पर नोक पठाया भगतों की रच्छा करने खुद इश्वर आते हैं होता जन्म सफल ये कथा जो सुनते सुनाते हैं डियस पाल है करता स्री हर चर्णों में वंदन सोनोट एक चैनल पे कथा ये चलती है हर दिन फोजी सुरेस से हंस राज रलहन लिखवाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सिरी हरी विश्णों जी के जो भक्त कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं भक्तों पे विपदा आई तुमने ही लाज बचाई